Dosto agar aapke phone का इंटरनेट और बैटरी बहुत जल्द समाप्त हो जाता है और आप इस वजह से बहुत परेशान हैं, भाई जो मेरे फ़ोन का इंटरनेट है ना बहुत ही जल्द ख़त्म हो जाता है और हमारे फ़ोन का बैटरी है ना वह पूरा दिन ही चल पाता है और इस प्रॉब्लम को कई लोग फेस कर रहे हैं। तो इसी प्रॉब्लम को लेकर मैं आपको आपके फ़ोन के अंदर ही कुछ ऐसे Hidden Setting के बारे में बताने वाला हूं जिसका इस्तेमाल करके आप अपने फ़ोन के इंटरनेट और बैटरी सेव कर सकते हैं। हाँ दोस्तों, क्योंकि हमारे फ़ोन के अंदर एक एप्लीकेशन होता है जिसका नाम होता है गूगल Play Store. आप यहाँ पर देख सकते हैं देख सकते हैं ये हम सभी के फ़ोन में होता है और इसी के अंदर आपको कुछ ऐसे खुफिया सेटिंग्स मिलता है जिसका इस्तेमाल करके आप अपने फ़ोन के इंटरनेट और बैटरी दोनों को सिक्योर कर सकते हैं। उसके लिए करना क्या होगा, आपको अपने फ़ोन के अंदर खुद से कुछ नया सेटिंग्स करना होगा जो कि Hidden Setting होता है, जो कि आपको खुद से अपने फ़ोन के अंदर अप्लाई करना होगा। तो चलिए वह कौन सा सेटिंग है, उसे कैसे यूज करना है, तो वीडियो को जरा सा भी स्किप मत कीजिएगा। तो चलिए उस सेटिंग्स के बारे में जानते हैं। उससे पहले आप सबसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट करता हूं, अभी तक हमारे वीडियो को लाइक नहीं की तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं की तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और गाइज कंटिन्यू इस वीडियो को देखते रहिए। तो आइए दोस्तों हम बताते हैं कि आप किस तरीके से आप अपने फ़ोन के इंटरनेट डेटा को और बैटरी को सेव कर पाओगे, वो भी सिर्फ Play Store के मदद से। आपके फ़ोन के अंदर जो Play Store होता है ना दोस्तों, ये Play Store आपके फ़ोन के अंदर बहुत ही स्पीड के साथ Play Store के अंदर ऐसे ऐसे सेटिंग है दोस्तों कि ये Play Store आपके फ़ोन की बैटरी और इंटरनेट को दोगुने स्पीड से ख़त्म करता है। अगर उस सेटिंग को अगर आप अपने फ़ोन में नहीं करोगे तो इस आपके फ़ोन का जितने भी इंटरनेट होता है ना, एक जीबी का प्लान, डेढ़ जीबी का प्लान होता है, वो सारा ख़त्म कर देगा Play Store और आपका बैटरी भी ख़त्म कर देगा। तो इस सेटिंग को आपको कैसे बंद करना है सब कुछ इस वीडियो में आपको live proof step by step करके दिखाने वाला हूँ। वीडियो बहुत ही काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट और बहुत ही काफ़ी ज़्यादा यूजफुल और नॉलेजफुल होने वाला है। तो चलिए दोस्तों हम वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो चलिए हम Play Store को ओपन कर लेते हैं। जब यहाँ पे हम अपने Play Store को ओपन करेंगे दोस्तों, यहाँ प्रोफाइल लोगो है, प्रोफाइल लोगो पे आपको क्लिक करना है। जैसे प्रोफाइल लोगो पे यहाँ पे क्लिक करोगे दोस्तों तो यहाँ पे आपको सेटिंग देखने को मिलेगा, सेटिंग पे क्लिक करना है। जैसे आप सेटिंग पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एक सेटिंग देखने को मिलेगा जिसका नाम होता है नेटवर्क प्रीफरेंस। देखिए यहाँ पे खुद लिखा हुआ है सेटिंग का नेटवर्क प्रीफरेंस, इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको एक सेटिंग है ऐप डाउनलोड प्रीफरेंस, यहाँ पे पहला सेटिंग है, ठीक है। हम यहाँ पे आपको चार सेटिंग बताएंगे, चारों सेटिंग आपके फोन के लिए इंपॉर्टेंट है, आपके फोन के इंटरनेट और बैटरी के लिए। ध्यान से देखिएगा, एक भी सेटिंग को मिस्टेक मत कीजिएगा, नहीं तो आपके फोन में यह सेटिंग वर्क नहीं करेगा। जब तक आप चारों सेटिंग को यूज नहीं करेंगे आपके फोन के अंदर ये सेटिंग काम नहीं करेगा, ठीक है। को पूरा वॉच कीजिएगा, ठीक है। तो चलिए हम बताते हैं पहला सेटिंग। यहाँ पे देखिए पहला सेटिंग है ऐप डाउनलोड प्रेफरेंस, इस पर आपको क्लिक करना है।
जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ये आपके फ़ोन के अंदर ओवर एनी नेटवर्क पे होता है, ठीक है। इससे होता क्या है दोस्तों कि आपके फ़ोन के अंदर कोई भी ऐप का नोटिफिकेशन आता है और आपका फ़ोन जो है ना किसी भी एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेता है। जब डाउनलोड कर लेगा तो आपके फ़ोन के अंदर बैटरी और इंटरनेट दोगुनी स्पीड से ख़त्म हो जाएगा। कहीं पे आप मार्केट में जा रहे हो, कहीं पे दोस्तों वाईफाई किसी का कनेक्ट हो जाता है और आपका फ़ोन जो है ना उस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेता है, ठीक है। तो यहाँ पे आस्क मी एवरी टाइम पे करना है, ठीक है। यहाँ पे ये सेटिंग करना है, यहाँ पे ओके कर देना है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे सेकेंड जो सेटिंग है ऑटो अपडेट ऐप्स। होता क्या है दोस्तों कि ये आपके फ़ोन के अंदर ओवर एनी नेटवर्क पे होता है। आपके फ़ोन के अंदर ये पचास साठ एप्लीकेशन होते हैं, इसका दो हर एक दिन दो चार एप्लीकेशन का अपडेट आते रहता है। होता क्या है दोस्तों कि आपके फ़ोन आपसे परमिशन नहीं लेगा और डायरेक्टली आपके फ़ोन के अंदर एप्लीकेशन को अपडेट कर देगा, जिससे आपके फ़ोन का इंटरनेट और बैटरी खत्म हो जाएगा। तो आपको यहाँ पे डोंट ऑटो अपडेट्स ऐप्स पे करके रखना है, ठीक है। यहाँ पे ये दो नंबर का सेटिंग है। और यहाँ पे देखिए जो तीन नंबर का सेटिंग है ऑटो प्ले वीडियो। होता क्या है दोस्तों आपके फ़ोन के अंदर auto play video at any time पे होता है। इससे इस सेटिंग से होता क्या है ना दोस्तों कि जब आप Play Store को ओपन करते हो तो आपने देखा होगा, एक चीज़ नोटिस किया होगा कि वहाँ पे कोई वीडियो प्ले हो जाता है, कोई गेम प्ले हो जाता है, जिससे आपके फ़ोन का इंटरनेट और बैटरी दोगुने स्पीड से ख़त्म होता है। तो आपको यहाँ पे करना है डोंट ऑटो प्ले वीडियो। देखिए दोस्तों ध्यान से सेटिंग को देखिएगा, यहाँ पे ये तीनों सेटिंग को इनेबल कर लीजिएगा, जिससे आपका फ़ोन का इंटरनेट और बैटरी काफ़ी ज़्यादा सिक्योर हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे जो चार नंबर का सेटिंग है ध्यान से देखिए, वो आपके फ़ोन के बैटरी के लिए है, ठीक है। तो यहाँ पे जनरल है, जनरल पे क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एक सेटिंग देखने को मिलेगा जिसका नाम होता है थीम। ये आपके फ़ोन के अंदर लाइट मोड में होता है, जिससे आपका फ़ोन का डिस्प्ले वाइट जलता है, जिससे आपका फ़ोन का बैटरी दोगुने स्पीड से खत्म होता है। तो आपको पता है कि अगर आप अपने फ़ोन को डार्क मोड में रखेंगे तो आपका फ़ोन का बैटरी कोई भी कंज्यूम नहीं करेगा। तो यहाँ पे दोस्तों आपको अपना फ़ोन को डार्क मोड में कर देना है। जब डार्क मोड में कर देंगे, यहाँ ओके कर देंगे तो आपका फ़ोन का डिस्प्ले डार्क हो जाएगा, जिससे आपका फ़ोन का बैटरी काफ़ी ज़्यादा सेव हो जाएगा। तो दोस्तों आप अपने फ़ोन के अंदर ये चारों सेटिंग को इनेबल कर लेते हैं ना, तो आपके फ़ोन का इंटरनेट और बैटरी काफ़ी ज़्यादा सेव हो जाएगा। तो दोस्तों वीडियो में हम इसी सेटिंग के बारे में बता रहे थे। हमारी वीडियो से कुछ सीखने को मिली हो, वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तब तक ले बाय बाय टाटा, मिलते हैं एक नई टॉपिक के साथ नई वीडियो।